यदि हमारा लक्ष ये है कि शहद को अपने शुद्धतम स्वरूप में उपभोगताओं तक पहुचाना है तो फिर मैं नहीं समझता कि उसको प्रोसेसिंग जैसे किसी भी चीज से गुजरने की आवशकता है क्योंकि यह हम जानते हैं कि शहद अगर लेबरेटरी में बन नहीं सकता केवल मदुमक्खी ही उसे बना सकती है तो फिर हम मदुमक्खी के छत्ते से शहद को निकालने के बाद सीधे जनता तक पहुचाने से पहले प्रोसेसिंग के नाम पर क्या करता है इसलिए मेरा मानना है कि रौहनी कच्चा शहद जो सीधे छत्य से निकलता है और जो एक मदुमक्खी पालक निकालता भी है उसके बीच में और कोई प्रोसेसिंग नहीं होना चाहिए और जब हम शहद की बात करें तो दर असल रौहनी की ही बात करें प्रोसेस धानी की नहीं क्योंकि उसमें शेहद को गर्म किया जाता है और फिर उसमें बहुत सी चीजें उसका मिस्यूज किया जाता है क्योंकि शेहद 45 से 60 डिगरी सेल्सियस के उपर गर्म होने पर अपने गुणधर्म खो देता है